नमस्कार। आज हर व्यक्ति रत्नों से बनी दो तीन अंगूठियां या लाकेट आदि धारण किए रहता है। रत्न धारण करने वाले को सुख, सौभाग्य, अच्छा स्वास्थ्य तथा आर्थिक समृद्धि देते हैं। कुछ रत्नों में चमत्कारिक प्रभाव साक्षात देखे जा सकते हैं। मुख्य रत्न नौ हैं। उपरत्नों को मिलाकर इनकी संख्या चौरासी है। सभी रत्न सभी व्यक्तियों को समान रूप से लाभदायक नहीं होते। आपको कौन सा रत्न धारण करना चाहिए इसे समझ लें। जन्मपत्री में पहला, पांचवां तथा नौवां स्थान त्रिकोण स्थान होने के कारण बहुत ही लाभदायक माने जाते हैं। पहला स्थान व्यक्ति के शरीर, सामान्य प्रगति तथा जीवन में उसके स्तर को दर्शाता है। पांचवां स्थान उच्च विद्या, संतान व महत्वपूर्ण योजनाओं से संबंधित होता है। नौवां स्थान व्यक्ति के भाग्य की स्थिति को दर्शाता है। यदि भाग्य के बल पर प्रगति करनी है तो उसके स्वामी ग्रह को बली बनाना आवश्यक है। इसलिए पहले, पांचवें व नौवें स्थान के स्वामी ग्रह से संबंधित रत्न हमेशा लाभदायक होते हैं। जन्मपत्री के कुछ स्थान कष्टों में वृद्धि करने वाले माने जाते हैं, इसलिए इनके रत्न धारण करने से कष्टों में वृद्धि होती है। इन स्थानों में तीसरा, छठा, आठवां व बारहवां स्थान सम्मिलित हैं। कुछ स्थान समप्रभाव देने वाले होते हैं। व्यक्ति को किस ग्रह से संबंधित रत्न धारण करना चाहिए व किस ग्रह से संबंधित रत्न नहीं धारण करना चाहिए, इसका निर्णय जन्मपत्री में ग्रहों की स्थिति का ठीक से विश्लेषण करने के बाद ही करना चाहिए। अब मैं आपकी राशि के आधार पर लाभदायक रत्नों का विवरण दे रहा हूं। यदि आपके पास जन्मपत्री है तो इस विवरण को आप अपने लगन के अनुसार समझ लें। यदि जन्मपत्री नहीं है तो अपनी जन्म राशि या नाम राशि के अनुसार ही इस विवरण को समझ लें। अब आपके लिए भाग्यवर्धक रत्नों की बात करते हैं। सबसे ज्यादा लाभदायक रत्न पहले नंबर पर, उससे कम लाभदायक दूसरे नंबर पर तथा उससे अगला तीसरे नंबर पर रहेगा। यदि आपका लगन या राशि मेष है तो munga, manik एवं pukhraj रत्न धारण करने से आपको लाभ मिलेगा। moti रत्न भी आप आवश्यकता के अनुसार धारण कर सकते हैं। यह आपके लिए सम प्रभाव देने वाला है। जो रत्न आपको धारण नहीं करने चाहिए वे हैं panna, neelam, heera व gomed. यदि आपका लगन या राशि वृष है तो आपके लिए लाभदायक रत्न हैं heera, panna व neelam.
आप इनके उपरत्न भी धारण कर सकते हैं। आप राहु ग्रह का gomed रत्न भी धारण कर सकते हैं, क्योंकि यह आपकी राशि के स्वामी शुक्र का मित्र ग्रह है। जो रत्न आपको धारण नहीं करने चाहिए वे हैं munga, माणिक्य, pukhraj व moti. यदि आपका लग्न या राशि मिथुन है तो आपके लिए लाभदायक रत्न है panna, heera व neelam. आप इनके उपरत्न भी धारण कर सकते हैं। आप राहु ग्रह का gomed रत्न भी धारण कर सकते हैं, क्योंकि यह आपकी राशि के स्वामी बुध ग्रह का मित्र है। जो रत्न आपको धारण नहीं करने चाहिए वे हैं munga, माणिक्य, pukhraj व moti. यदि आपका लग्न या राशि कर्क है तो moti, munga और pukhraj रत्न धारण करने से आपको लाभ मिलेगा। माणिक्य रत्न भी आप आवश्यकता के अनुसार धारण कर सकते हैं, क्योंकि यह आपके धन स्थान व बैंक बैलेंस के स्थान का स्वामी है। वैसे यह आपके लिए सम प्रभाव देने वाला है। जो रत्न आपको धारण नहीं करने चाहिए वे हैं panna, neelam, heera व gomed. यदि आपका लग्न या राशि सिंह है तो आप माणिक्य, munga व pukhraj रत्न धारण करें, इनसे आपको लाभ मिलेगा। moti रत्न भी आप आवश्यकता के अनुसार धारण कर सकते हैं, यह आपके लिए सम प्रभाव देने वाला है। जो रत्न आपको धारण नहीं करने चाहिए वे हैं panna, neelam, heera व gomed. यदि आपका लग्न या राशि कन्या है तो आपके लिए लाभदायक रत्न है panna, heera व neelam. आप इनके उपरत्न भी धारण कर सकते हैं। आप राहु ग्रह का रत्न gomed भी धारण कर सकते हैं, क्योंकि यह आपकी राशि के स्वामी बुध का मित्र ग्रह है। जो रत्न आपको धारण नहीं करने चाहिए वे हैं munga, माणिक्य, pukhraj व moti. यदि आपका लग्न या राशि तुला है तो आपके लिए लाभदायक रत्न है heera, panna व neelam. आप इनके उपरत्न भी धारण कर सकते हैं। आप राहु ग्रह का gomed रत्न भी धारण कर सकते हैं, क्योंकि यह आपकी राशि के स्वामी शुक्र का मित्र ग्रह है। जो रत्न आपको धारण नहीं करने चाहिए वे हैं munga, माणिक्य, pukhraj व moti. यदि आपका लग्न या राशि वृश्चिक है तो munga, माणिक्य व pukhraj रत्न धारण करने से आपको लाभ मिलेगा। moti रत्न भी आप आवश्यकता के अनुसार धारण कर सकते हैं, क्योंकि चंद्र ग्रह आपके भाग्य स्थान का स्वामी होकर आपके लिए शुभ प्रभाव देने वाला है। जो रत्न आपको धारण नहीं करने चाहिए वे हैं panna, neelam, heera व gomed. यदि आपका लग्न या राशि धनु है तो आपके लिए लाभदायक रत्न है pukhraj, munga व माणिक्य। विशेष परिस्थितियों में moti भी धारण किया जा सकता है, क्योंकि धनु राशि के लिए चंद्रमा अष्टमेश होकर मारक बन जाता है, परंतु चंद्रमा को हमेशा मार्केश का दोष नहीं लगता, ऐसा भी माना जाता है।
आपके लिए जो रत्न धारण करने योग्य नहीं हैं वे हैं panna, neelam, hira व gomed. यदि आपका लग्न या राशि मकर है तो आपके लिए लाभदायक रत्न है neelam, hira व panna. राहु ग्रह का रत्न gomed भी आप धारण कर सकते हैं। जो रत्न आपको धारण नहीं करने चाहिए वे हैं munga, manik व pukhraj. यदि आपका लग्न या राशि कुंभ है तो आपके लिए लाभदायक रत्न है neelam, panna व hira. यदि जरूरत हो तो राहु ग्रह का रत्न gomed भी धारण किया जा सकता है। जो रत्न आपको धारण नहीं करने चाहिए वे हैं munga, manik व pukhraj. यदि आपका लग्न या राशि मीन है तो आपके लिए लाभदायक रत्न है pukhraj, moti व munga. जो रत्न आपको धारण नहीं करने चाहिए वे हैं panna, neelam, hira व gomed. अब बात करते हैं रत्नों की कीमत, उपलब्धता व उनके उपरत्नों के प्रभाव के बारे में। सबसे पहले manik रत्न के बारे में। असली manik रत्न बहुत ही महंगा है, परंतु सामान्य श्रेणी के manik भी खूब मिलते हैं। एक दो हजार रुपये में इसकी अंगूठी तैयार हो जाती है तथा दस पंद्रह हजार में भी। जैसी आर्थिक स्थिति हो उसी के अनुसार ही चलना चाहिए। इसका उपरत्न तांबड़ा भी प्रयोग किया जा सकता है। चंद्र रत्न moti भी खूब उपलब्ध होता है। महंगा और सस्ता दोनों बाजार में है। इसके उपरत्न मूनस्टोन आदि से पूरा लाभ नहीं मिल पाता। मंगल ग्रह का रत्न munga यदि आप खरीद रहे हैं तो असली ही खरीदें। सस्ते में तो नकली या प्लास्टिक मिक्स रत्न ही मिलेगा। इसे नेपाली munga कहकर बेचा जाता है। असली panna महंगा है तथा इसमें टूट फूट भी दिखाई देती है। ओनिक्स व चाइना panna के नाम पर इसके उपरत्न मिलते हैं। सिलोनी pukhraj महंगे हैं और बैंकॉक के pukhraj सस्ते मिलते हैं। इसके उपरत्न सुनहला या सिट्रीन का लाभ नहीं मिलता। hira के स्थान पर सफेद pukhraj अधिक लाभदायक सिद्ध होता है। neelam के उपरत्न नीली फिरोजा या अमेथिस्ट अधिक लाभदायक नहीं होते, इसलिए neelam ही पहने। neelam सस्ता लें या महंगा आसानी से मिल जाता है। किसी और जानकारी की जरूरत हो तो मेरे कार्यालय में संपर्क कर लें। चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।